हेलो थ्रियन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल में तुम लोग को दिख रहा होगा सब्सक्राइब का बटन, उसे ध्यान से प्रेस कर देना। लाइक का बटन दिख रहा होगा उसे भी दबा देना। जिसके बाद तुम लोग को करना है वीडियो पे एक प्यारा सा comment जो कि काफ़ी शानदार सा हो। वीडियो में मैंने तुम लोग को रात को ही कल प्रोवाइड कर दिया था क्योंकि मुझे पता था आज का वीडियो लेट होगा। सो, अब आज के वीडियो की अपन बात करेंगे, इसीलिए पहले बात करते हैं पिछले एपिसोड की। कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा बकवास नहीं। जो पिछला एपिसोड था वहाँ हमने देखा हुआ था कि जोयान ब्लड गॉड रियलम के अंदर एंटर हो जाता है। जो ब्लड रियलम होता है वो अपने आप में काफ़ी खतरनाक प्लेस था, जहाँ की इंटेंट को जोयान भी महसूस कर सकता था। यहाँ हवा में ही ब्लड की स्मेल फैली हुई होती है, माउंटेन एकदम ब्लड रेड, रास्ता ब्लड रेड, हर जगह ताज़ा खून और डेड बॉडीज बिखरी हुई। यहाँ पे काफ़ी सारे लोग क्रुएल्टी से जो यान और उसकी टीम को देख रहे होते हैं, लेकिन किसी की भी उनके ऊपर अटैक करने की हिम्मत नहीं हुई थी क्योंकि किसी को नहीं पता था कि इस जगह पर कौन कैसा पावरफुल बंदा है। लेकिन हाँ, हमने एक और चीज़ देखी होती है कि जब जोयान और उसकी टीम आगे बढ़ रही थी तो आगे बढ़ते टाइम इन लोगों का सामना हो जाता है ब्लड ब्रदर्स के साथ, जो कि सात ब्रदर थे, और जोयान की टीम को रोकते हुए ये उनके ऊपर अटैक करते हैं। हालांकि उससे पहले जो जुआन आई मीन जो युआन ने जुआन को यहाँ की सात पावरफुल फैमिलीज़ के बारे में भी बता दिया था, यहाँ के हालात, यहाँ के ट्रेजर्स, यहाँ की स्टार्टिंग और हर एक चीज़ के बारे में। ये प्लेस कैसा है, यहाँ पे जितनी चांसेस, जितने मौके, जितने अवसर हैं, उतना ही ज़्यादा खतरा भी। और यहाँ सिर्फ एक ही चीज़ मायने रखती है, पावर। आप जितने पावरफुल उतना ज़्यादा सर्वाइविंग चांस। देन हम देखते हैं कि जॉन इनमें से एक ब्रदर को मार देता है और दूसरे ब्रदर को सील कर देता है। साथ ही इनने सौ स्पिरिट स्टोन भी जॉन ने ले लिए थे। लेकिन इसके बारे में हमने देखा था जो इसका फर्स्ट ब्रदर था वो नाराज हो गया होता है और वो जॉन से कहता है अब तुम मारे जाओगे, क्योंकि उसे नहीं पता था कि जियो युआन की पावर क्या है, क्योंकि उन्होंने अपनी पावर हाइड करके रखी थी। एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। आओ देखते हैं कि इस एपिसोड में क्या होगा। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। तो इस एपिसोड के अंदर जो सांगजी होता है उसने अपने आर्मर को कंडेंस कर रखा होता है, जिसकी पावर फाइव स्टार डाउडी के बराबर मानी जा सकती थी। लेकिन ऐसा लग रहा था कि इसने अभी भी जॉन को काफी कम करके कैलकुलेट किया था। जिस टाइम पे इसकी जो फाइटिंग कोई होती है, जो आर्मर का आकार ले लेती है, एक ब्लैक घोस्ट शैडो उसके सामने अपीयर होती है जो हंस रही होती है, जो देखकर सांगजी को लगता है कि उसकी आंखें धुंधली हो चुकी हैं। लेकिन अचानक उसे सीने में एक बहुत तेज बेचैन कर देने वाला दर्द होता है, जिसके बाद उसे महसूस होता है कि जैसे वो उड़ता हुआ पीछे की तरफ जा रहा हो, तब तक जब तक कि वो पीछे के एक पेड़ से जाकर नहीं टकरा गया। जिसके बाद वो देखता है कि अभी अभी जो उसने कोई आर्मर क्रिएट किया था वो पूरी तरीके से क्रैक हो चुका है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में ये एक वो अटैक है जो थ्री स्टार डाउडी लेवल का वॉरियर कर सकता है। इस टाइम पे सांगजी लगभग हाफ कॉन्शियसनेस में चला गया होता है, मतलब लगभग बेहोश हो गया था। उसे ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो थ्री स्टार डाउडी से लड़ रहा है, बल्कि उसे महसूस हुआ जैसे उसकी पावर फोर स्टार डाउडी की हो चुकी हो, मतलब जो यान की पावर। जो देखा सांगजी तुरंत ही कहता है, ऐसा लगता है कि आज मैंने लोहे की प्लेट में लात मार दी। हालांकि इससे पहले कि सांगजी खुद को उठाकर अपने सिर को उठा पाता, अचानक ही उसके कानों में कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और उसके काफी सारे साथी खून से लथपथ हालत में घबराए हुए तरीके से उसके पास आ रहे होते हैं। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, अब अगर तुम लोग मरना चाहते हो तो मेरे सामने आ जाओ, वरना यहाँ से हट जाओ। अगर तुम सामने आते हो मुझे तुम्हें मारने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन वर्ड्स को सुनकर जो सांगजी होता पूरी तरीके से कांप गया होता है, जिसके बाद जल्दी से कांपते हुए उसने अपना सिर उठाया था और जो यान की तरफ देखा था और डरे हुए तरीके से तुरंत ही कहता है, आप क्या करना चाहते हो? जो देखकर जॉन कहता है, कुछ खास नहीं, मैं बस तुमसे कुछ मांगना चाहता हूँ। जॉन एक ऊंचे प्लेस से इन सातों डाउडीज को देखता है और धीरे धीरे अपने हाथों को फैलाता है और एक डिस्ट्रक्टिव ऑरा जो यान के बॉडी से रिलीज होता है। दूसरी तरफ जो सांगजी होता है, जो यान की बात को सुनकर थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है, क्योंकि कम से कम उसकी जान तो नहीं जाएगी और जब तक वो जिंदा है उसे किसी और बात की कोई फिक्र नहीं थी। तभी जॉन तुरंत ही कहता है, सभी सोर्स क्रिस्टल मुझे सौंप दो। जो सुनकर सांगजी तुरंत ही कहता है, ठीक है, और एकदम सेटिस्फाइड तरीके से वो अपना सिर हिलाता है। तभी जॉन कहता है, क्या आपके पास इस ब्लड एरिया का कोई नॉर्मल मैप है? जिसके बाद सांगजी की तरफ जॉन देखता है और जुकुन और बाकी लोगों की तरफ सिर घुमाते हुए कहता है, आप हर एक पर्सन को एक एक तरफ लेकर जाइए और सभी से पूछिए। साथ ही साथ अगर इनके सवाल के जवाब एक से हुए तो ठीक है, वरना अगर इनके जवाब अलग होते हैं तो क्रूअल होने के लिए हमें दोषी मत ठहराइएगा। जोयान के जो लास्ट वर्ड थे उनमें आप किलिंग इंटेंट को ऑब्वियसली महसूस कर सकते थे, यानी कि जोयान ने सीधा सीधा यहाँ पे बता दिया था कि मार्जन ऑफ एरर का कोई चांस नहीं। जोयान की बात को सुनकर इन सभी के चेहरे बदसूरत हो जाते हैं। ऑब्वियसली इन्होंने झूठ बोलने के जो थॉट होते हैं उन्हें तुरंत ही साइड में रख दिया होता है। दूसरी तरफ सभी लोग जोयान के गाइडेंस को फॉलो करते हैं और इन सभी लोगों को अलग अलग जगह पर ले जाते हैं। दूसरा अंकल गु, जो गुयान होता है, वो मुड़कर जियान की तरफ देखते हुए कहता है, बहुत सही, एकदम सही तरीका है। जो देखकर जियान तुरंत ही कहता है, वो अंकल गु मजाक कर रहे होंगे, साले पूरा नाम ले लिया कर अंकल गु युआन, तेरा जो सिर्फ सरनेम है ना बहुत पापी है। जिसके बाद झूकू और बाकी के सभी लोग जो चीज़ें पूछते हैं वो लगभग कई लोगों के जैसी ही थी, जैसे ये देखा जा सकता था कि सांगजी के जो वर्ड हैं उनकी प्रामाणिकता को अनाउंस किया जा सकता था। लेकिन ऐसा लग रहा था कि सांगजी और बाकी के लोग बहुत ज़्यादा बदकिस्मत थे। आज न केवल उन्हें लूटा गया, उन्हें कूटा गया, बल्कि उनसे इंफॉर्मेशन भी निकलवा ली गई। जिसके बाद जोयान को यहाँ पे दो सौ अड़सठ लो ग्रेड के सोर्स क्रिस्टल मिले होते हैं और सोलह intermediate soul crystal source crystal. हालांकि अपने आप में बहुत ज़्यादा थे, लेकिन अफसोस की बात थी कि जोयान ने इसे चुरा लिया था या कि कहे तो छीन लिया था, इसलिए उन्होंने अपना सारा पैसा खो दिया। तभी सांगजी और बाकी के लोगों से सभी अच्छी चीज़ें लूटने के बाद जोयान यहाँ पे सेटिस्फाइड तरीके से उन सातों को जाने देता है। जिसके बाद जॉन कहता है, ऐसा लगता है कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें मिल सकती हैं, वैसे भी ये कोई बुरा सौदा नहीं। झुकुन भी यहाँ पे काफ़ी एक्साइटेड लग रहे होते हैं।
तभी गुयान कहते हैं, लॉन्ग तुम कब से इतने ज़्यादा बकचकाने हो गए, तुम्हें अब बचपना नहीं करना चाहिए, यह जगह अभी भी खतरनाक है, तो सबसे पहले हमें मैपल मून क्लिफ की तरफ चलना चाहिए। जो देखकर जूकुन भी कहते छड़ना यार की फर्क पैंदा है, मैनू लाइफ दे मजे लेंदे, हुन मैनू फर्क नहीं पैंदा। इस टाइम पे जो टाइम हो गया था वो लगभग शाम के दस बज रहे थे। डूबते हुए सूरज की आखिरी किरण धीरे धीरे नीचे डूब जाती है और ब्लड रेड चट्टानों से बने खूनी कॉलर वाले जो शैडोज होते हैं वो धीरे धीरे सभी जगह दिखाई दे रहे होते हैं। एटमॉस्फेयर काफी ज्यादा निराशाजनक। साथ ही डूबते हुए सूरज के साथ ये जो माउंटेन पीक होती है लगभग ऑरेंज और गोल्डन कलर की हो गई होती है, जो अपने आप में काफी मिस्टीरियस दिखाई दे रही होती है। साथ ही डूबते हुए सूरज की लाइट के साथ अनगिनत लोगों की जो फिगर होती है वो अलग अलग थॉट के साथ यहाँ पे खड़े होकर एक दूसरे से डिस्कस कर रहे होते हैं। कुछ लोग दूर खड़े होकर आसपास के एरिया को देख रहे थे तो कुछ बहुत जल्दी में होते हैं। साथ ही यहाँ देखा जा सकता था कुछ ऐसे भी लोग थे जो क्रॉस लेकर के बैठे थे। हालांकि यहाँ बहुत से लोग होते हैं लेकिन सभी के जो इंप्रेशन थे वो बहुत अलग अलग। तो काफी सारे लोग यहाँ पे सनसेट को देख रहे होते हैं। दूसरी तरफ ऑब्वियसली जॉन भी इस मूवमेंट को आई I मीन mean, यहाँ पे इस एरिया और इन सभी लोगों को देख रहा होता है। साथ ही हालांकि अभी की लड़ाई जो थी वो काफी आसान थी, लेकिन जो युआन यहाँ पे जॉन को बताते हुए कहते हैं अभी भी छोटे साथी और बाकी सभी लोग को ये नहीं सोचना चाहिए कि हम ये नहीं भूलना चाहिए कि हम अभी भी ब्लड डोमेन के अंदर हैं। हालांकि हम पांचों डाउडी हैं, लेकिन सामने वाले लोगों ने हम पर अटैक किया, जिससे देखा जा सकता है कि हमारी पावर बस से कोई भी नहीं डरेगा। तभी जॉन कहता है सीनियर, हालांकि आपने अभी भी अपनी ताकत को छिपा कर रखा है, इसीलिए अभी भी यहाँ पे हम केवल पांच डाउडी हैं, लेकिन अगर कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो सीनियर के पावर के साथ उसे रिजॉल्व करने में कैपेबल होना चाहिए। हमें बस अपने प्रॉमिस को पूरा करने के लिए लिन जुआन को खोजने के लिए मैपल मून क्लिफ पर जाना है, जिसके बाद हमारे पास लाइफ डेथ कॉफिन को खोजने और इंफॉर्मेशन जानने के बारे में टाइम रहेगा, तब हम इसके लिए ज़रूर सावधान रहेंगे। वैसे भी आज हमारा जो सामना हुआ था वो केवल कुछ टू स्टार और थ्री स्टार डाउरी से हुआ था, लेकिन हो सकता है कि आगे हमारा सितारा फाइव, हमारा जो सामना है वो फाइव स्टार या सिक्स स्टार या हो सकता है सेवन स्टार डाउडी से हो। और ऐसा कहते हुए जॉन का चेहरा काफी ज्यादा सीरियस होता है। जॉन तुरंत ही कहता है हालांकि एंसेस्टर आप सेवन स्टार फाइटिंग गॉड हैं, लेकिन अभी भी आपके पास दो ही हाथ हैं और अगर एनिमी की क्वांटिटी ज़्यादा है तो यह हमारे लिए और भी ज़्यादा परेशानी भरा होगा। इसीलिए सबसे अच्छा है कि हम सब अपनी पावर को छिपा कर ही चलें, क्योंकि जब तक हमारे पास इस जगह पर खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए पावर होगी तभी तक हम खुद को बचाने के लिए लोगों के साथ कॉम्पीट कर पाएंगे। जॉन ने जो कहा उसे सुनकर जो युआन के चेहरे पर भी एक स्माइल होती है कि ये लड़का अच्छा बुरा और सिचुएशन को लेकर सीरियस होना जानता है। वो तुरंत ही कहते हैं जॉन ने जो कहा वो सही है, हम सभी को तब तक कुछ भी नहीं करना चाहिए जब तक हमारी पावर स्ट्रांग नहीं होती या फिर हमें अपनी जान बचाने के लिए हमारे पास कोई ट्रम्प कार्ड नहीं है। आखिरकार ये जगह ब्लड रियलम है, यहाँ लोगों को मारना और चींटियों को मारना एक बराबर है। जो सुनकर भी सभी लोग अपना सिर हिला देते हैं। हालांकि आखिरकार यहाँ पे जो भी लोग थे वो डुकी कॉन्टिनेंट के हाई लेवल के एक्सपर्ट थे, लेकिन इस टाइम पे ये लोग यहाँ पे अभी भी इतने पावरफुल पर्सन नहीं थे। हालांकि ये एशियन कॉन्टिनेंट है और यहाँ पे अभी भी डाउडी लेवल के वॉरियर को स्ट्रांग माना जाता है, लेकिन जो उनकी प्रेजेंस है वो अभी भी एवरेज ही है। साथ ही आप जितने पावरफुल होंगे लोग आपसे उतनी ही डिस्टेंस क्रिएट करके आपको उतनी ही ज़्यादा रिस्पेक्ट देंगे और ताकत के बिना आप कुछ नहीं। ये बात जॉन को पता थी, चाहे वो कोई भी कॉन्टिनेंट या कोई भी प्लेस हो। जॉन को पता था कि जब तक कि उसकी टीम या उसका सर्कल स्ट्रांग है, एनिमी आसानी से उन्हें छेड़ने की हिम्मत नहीं करेंगे। साथ ही अगर कोई आपसे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो वो ऑब्वियसली आपके ऊपर अटैक करने जैसा घटिया काम नहीं करेगा। लेकिन फिर भी चीज़ें अनप्रेडिक्टेबल हैं और किसी भी चीज़ के बारे में फुल्ली क्लियर नहीं हुआ जा सकता, और ऐसे प्लेसेस में तो बिल्कुल भी नहीं। हालांकि ये लोग आगे की तरफ बढ़ ही रहे होते हैं कि तभी जो युआन कहते हैं ब्लड रियलम में एंटर होने के बाद दो दिन तक वेस्ट की तरफ चलते हैं हम, तो हम लिन फैमिली के बॉर्डर एरिया पर एंटर कर सकते हैं। जो देखकर जॉन भी सामने के रास्ते की तरफ इशारा करते हुए कहता है इस रास्ते के लिए हमें केवल फर्स्ट लाइन गॉर्ज से होकर गुजरने की जरूरत है, जिसके बाद मैपल मून क्लिफ पर नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ पहुंचने के लिए हमें केवल आधा दिन तक चलना होगा। हालांकि जो फर्स्ट लाइन गार्ज है वहां से गुजरना अभी भी काफी कठिन है और हो सकता है कोई सिटी लॉर्ड या कोई सिटी मास्टर हो जो हमें अभी भी वहां पे रोके, या हो सकता है एशियन तियानलोंग क्लेन का कोई स्ट्रॉन्ग पर्सन। तभी गु युआन तुरंत ही कहते हैं, जो युआन तुरंत ही कहते हैं यहाँ पे केवल घोस्ट काल गेट है जहाँ से होकर हम जा सकते हैं। जो सुनकर गु युआन तुरंत ही कहते हैं लेकिन मैप के अकॉर्डिंग हालांकि यह सच है और जाने के लिए केवल दो ही दिन है, लेकिन घोस्ट कॉलिंग गेट वो माउंटेन एरिया से बहुत दूर है। साथ ही वहाँ पे बहने वाली तेज हवाएं भी हैं और उन तेज हवाओं में एक अजीब पावर है जो डाउडी लेवल के वॉरियर को भी वाइड में उड़ने से रोक सकती है। इसीलिए अगर हम वहां से कूद कर जाना चाहते हैं तो डाउडी की पावर के साथ ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होगा कि हम उससे होकर जा पाएं, इसीलिए ये रास्ता पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है तो फिर हम केवल फर्स्ट लाइन गॉड से होकर ही जा सकते हैं, भले ही वहां पे कुछ भी हो। तभी जो युआन तुरंत ही कहते हैं जरूरी नहीं, मैं एक बार लिन जुआन के साथ मैपल मून क्लिफ पर आया था। साथ ही साथ मैपल मून क्लिफ का जो रास्ता है फर्स्ट लाइन गार्ज और माउंटेन पाथ के अलावा भी एक प्लेस है जहां से जाता है। हालांकि आपने कहा घोस्ट कॉलिंग गेट और ब्लैक विंड पास, ये दो प्लेसेस हैं जो मेपल मून प्लेस क्लिप पर पहुंचते हैं। उस टाइम पे लिन जुआन ने मुझे उस प्लेस के बारे में बताया था। हम इसके हम इसे ट्राई कर सकते हैं क्योंकि जब हम मेडिसिन एसोसिएशन से बाहर निकले तो जियो और बाकी के लोगों ने हमें रोका। इसके बाद जब हम ब्लड रियलम में एंटर हुए तो काफी सारे ऐसे लोग थे जो हमारा पीछा कर रहे थे। मुझे नहीं लगता कि हमें इस एरिया या इस रास्ते से जाना चाहिए। मुझे लगता है कि एशियन तियानलोंग क्लेन इन्हें सपोर्ट कर रहा है। जो सुनकर जो यान भी से हिलाता है। जॉन तुरंत ही कहता है इस टाइम पे मुझे भी लग रहा था जैसे हमारी जासूसी की जा रही हो, हालांकि मुझे नहीं पता कि ये मेरी इमेजिनेशन है या रियलिटी। तभी जो जॉन जॉन की तरफ से हिलाते हुए कहते हैं बिल्कुल, तीन लोग हमारा पीछा कर रहे हैं जिनकी पावर फोर स्टार डाउडी और दो की फाइव स्टार डाउडी के स्टार्टिंग लेवल पर हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे वो हमारी इन्फॉर्मेशन को ट्रैक और रिकॉर्ड करना चाहते हैं ताकि वो किसी भी टाइम पे से स्ट्रॉन्ग लोगों तक पहुंचा सके। और अगर मेरा अंदाजा सही है तो एशियन तियानलोंग क्लेन के मास्टर को पहले से ही यहाँ के लिए रवाना हो जाना चाहिए। जो युवान का अनुमान सुनकर हर कोई हैरान रह गया होता है और उनके चेहरे पीले पड़ गए होते हैं। तभी जान कहता है तो अब हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें उनसे तुरंत छुटकारा पाने के लिए यहाँ से भागने की जरूरत है? तभी जॉन कहता है क्योंकि एंसेस्टर ने यह कहा, इसका मतलब एंसेस्टर ने पहले ही उन लोगों को खोज लिया है जो हमारा पीछा कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी एंसेस्टर इतने शांत है, इसका मतलब है कि एंसेस्टर के पास उनके साथ छुटकारा पाने का कोई ना कोई रास्ता तो होना चाहिए या कोई सॉल्यूशन है ना। जो देखकर जियो युआन स्माइल करते हुए जान की तारीफ भरी नजरों से जियान को देख रहे होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं मेरे पास कुछ थॉट है और इसे तैयार करना मैंने शुरू कर दिया है। तभी जॉन कहता है हम क्या कर सकते हैं। तभी जो युआन अपनी दाढ़ी चलाते हुए कहते हैं जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही करो, मैं इन लोगों को फंसा सकता हूँ और इस टाइम के दौरान आप लोग लाइफ डेथ कॉफिन के बारे में खोजने की कोशिश कर सकते हैं इंफॉर्मेशन। साथ ही साथ आप इन लोगों के साथ फाइट करके या इनकी पावर के साथ ट्रेनिंग करके अपनी पावर को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे जो युआन के शांत इंप्रेशन को देखकर जॉन से हिलाता है क्योंकि चाहे जो भी हो इनके साथ फाइट करते हुए ट्रेन करने में अपनी पावर को बढ़ाने का एक अच्छा तरीका हो सकता है। साथ ही साथ क्योंकि एंसेस्टर जो युआन उनके साथ थे तो डरने की कोई जरूरत नहीं थी और हो सकता है कि इनके पास से उसे लाइफ डेथ कॉफिन की कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए। जॉन तुरंत ही कहता है एंसेस्टर मैंने आपसे इतना खतरनाक होने की उम्मीद नहीं की थी, आप तो सच में खतरनाक हैं। जो सुनकर जो युआन हंसते हुए साफ देते हुए कहते हैं लिटिल बास्टर्ड तुम कैसी बात कर रहे हो, तुम जल्दी से तैयारी क्यों नहीं करते? तब तक मैं इन्हें फंसाने के लिए तैयारी करता हूँ। तो चलो वैसा ही करते हैं जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया। तो युआन की स्ट्रेटजी को सुनकर जॉन काफी ज्यादा खुश हो गया होता है और जॉन तुरंत कहते हैं एंसेस्टर क्या आपको यकीन है कि वे वैसा ही करेंगे? जो सुनकर जियो युआन ने स्माइल करते हुए कहते हैं मुझे कुछ हद तक तो यकीन है। जो देखकर जॉन कहता है इस सिचुएशन में चलिए फिर इसे करते हैं, वैसे भी हमारे और एशियन तियानलोंग क्लेन के बीच फाइट हो चुकी है, वो आसानी से हमें जाने नहीं देंगे। अगर अगर यही मामला है तो हमें भी पीछे रहने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है एंसेस्टर तो क्या आप क्लियर हैं, क्या हम उन्हें लोगों को मार सकते हैं और उनकी पावर लेवल क्या होंगी? जो देखकर जियो युआन स्माइल करते हुए कहते हैं अम, दो फाइव स्टार डाउडी और एक फोर स्टार डाउडी लेवल को मारने के लिए पर्याप्त होना चाहिए, मेरा जो प्लान है। जो सुनकर जियो से हिलाते हुए कहता है ठीक है एंसेस्टर आपको थोड़ा सा पोलाइट होना चाहिए और उन सभी को नहीं मारना चाहिए, वरना हमारे पास करने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। तभी जियो युआन तुरंत ही कहते हैं तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं, लेकिन तुम ये रखो, ये बोन मेल्टिंग ग्रास है जो आपके इंप्रेशन और शकल को बदल सकती है। टाइम आने पर आपको मेरी जगह लेनी होगी, क्या ये ठीक है? जो देखकर जॉन भी उसे ग्रीन कलर की ग्लास को लेते हुए कहता है एंसेस्टर चिंता मत करो, मैं आपके लिए टाइम जरूर निकालूंगा। जो सुनकर जियो युआन सिर हिलाते हुए कहते हैं ठीक है, फिर अपना अपना काम शुरू करते हैं। और एंसेस्टर जियो युआन की बॉडी से फाइटिंग कोई निकल पड़ती है और लगभग तीन फीट के आकार का एक ब्लैक बॉडी कोकून में बदल चुका होता है जिसने जॉन को कसकर लपेट लिया था। साथ ही साथ यहाँ पे अब जो यान की पावर को चेक कर पाना भी इम्पॉसिबल था। दोस्तों अब जो यान और बाकी लोगों से सौ मील से दूर के एरिया पे काले कपड़े पहने हुए तीन ओल्ड एल्डर जो एक पेड़ पर बैठे हुए होते हैं और दूर की तरफ देखते हुए कहते हैं, किंग जी सिचुएशन कैसी है? बगल वाला एल्डर सामने बीच वाले एल्डर से पूछ रहा होता है, जो सुनकर किंग जी नाम का जो ओल्ड मैन होता है वो अपनी भौहें सिकोड़ते हुए स्माइल करते हुए कहता है, जिस पर्सन ने थंड प्रिंस को मारा था उसे हेवन और अर्थ की एनर्जी का यूज करके एक मास्टर द्वारा कंडेंस किए गए कोकून के अंदर लपेटा गया है, इसलिए मैं उसके औरे को तो महसूस नहीं कर सकता, लेकिन मुझे यकीन है कि वो उस एनर्जी कोकून से बच नहीं पाएगा। साथ ही वो तुरंत ही कहता है, हे चैंग, क्या आपने नहीं कहा था कि वो लड़का केवल टू स्टार डाउडी के स्टार्टिंग लेवल पर था? मुझे उसकी जो ब्रीथ हुई है मैं उससे काफी ज्यादा कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहा। मुझे लगता है कि उसकी जो कल्टीवेशन है वो किसी भी तरीके से टू स्टार डाउडी के स्टार्टिंग लेवल पर नहीं है। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, मैं आपको बता दूं, ये निश्चित तौर पर वही पर्सन है जिसने प्रिंस जोइंग को मार डाला था और मुझे लगता है कि मैं गलत नहीं हूँ। किंग जी, तो आपको मुझसे बकवास नहीं करनी चाहिए। हालांकि आप लोग इनर सर्कल के एल्डर्स हैं और मैं आपके जितना अच्छा नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अभी भी मैं आपकी तरह ही हूँ। किंग जी द्वारा इस तरीके से, हे चैंग द्वारा किंग जी को इस तरीके से डांटे जाते हुए देखकर अचानक ही किंग जी स्माइल करते हुए कहता है, एल्डर हे चैंग, भले ही आप बॉर्डर बॉर्डर एरिया के एल्डर हैं, आप अभी भी सबसे पावरफुल पर्सन हैं और भले ही हम इनर सर्कल के एल्डर्स हैं, हमारी ताकत आपके कंपैरिजन में ज्यादा गलत नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि आपकी ब्लड पावर कमजोर है, लेकिन आप अभी भी कल्टीवेशन का ऐसा लेवल हासिल कर सकते हैं। वास्तव में मैं और अदर एल्डर्स आपकी काफी तारीफ करते हैं। हालांकि उसने ये बात तो क्लियरली कही थी कि हेचेंग कड़ी मेहनत करता है और उसके पास उनसे हाई ताकत है, लेकिन इसका गुप्त रूप से मतलब था कि भले ही हेचेंग स्ट्रॉन्ग है, वो खुद का कंपेरिजन उनके साथ नहीं कर सकता, क्योंकि हेचेंग एक बॉर्डर एल्डर है जिसकी ब्लड पावर वीक है। और इनका सीधा कहने का मतलब था कि तुम्हें औकात में रहना चाहिए, तुम अभी भी इनर एरिया के एल्डर से बात करने में क्वालिफाई नहीं हो। जो देखकर जो तीसरा बंदा होता है मिंग जान, वो भी स्माइल करते हुए कहता है, किंग जी आप वास्तव में सही कह रहे हैं। हालांकि हेई चांग की पावर काफी स्ट्रांग है, लेकिन उसका ब्लड अभी भी काफी वीक है। तभी हेई चैंग अपने पीले चेहरे के साथ गुस्से में नाराज होते हुए कहता है, किंग जी, किंग मैंग, तुम लोग, तुम्हें दूसरों को बहुत ज्यादा नहीं धमकाना चाहिए। यहाँ पे हेई चैंग को काफी ज्यादा गुस्सा आया होता है, जो देखकर वो तुरंत कहता है, ओह एल्डर हेई चैंग, मैं इतनी दूर कहाँ गया हूँ? आप अपनी किन आंखों से देख रहे हैं कि मैं दूर चला गया? क्या मैं आपकी तारीफ नहीं कर रहा? मैंने यही तो कहा कि आप सबसे स्ट्रांग बॉर्डर एरिया एल्डर हैं। जो देखकर हेई चैंग गुस्से में लाल होते हुए कहता है, तुम, तुम, तुम्हारी, तुम लोग समझ सकते हो हेई चैंग की फीलिंग। उसकी उंगलियां गुस्से से कांप रही होती है और बॉडी में जो फाइटिंग कोई होती है वो ओवरफ्लो होकर आसपास फैलने लगती है, जिससे आसपास का एरिया क्रैक सा दिख रहा होता है। और ये कुछ ऐसी चीज थी जिसे केवल एक फाइव स्टार डाउडी ही कर सकता था। और अगर हे चैंग के और से ऐसा हो रहा था, जिसका मतलब था कि हे चैंग की पावर भी एक फाइव स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर तक पहुंच चुकी थी। हालांकि हे चैंग एशियन तियानलोंग क्लेन का बॉर्डर एरिया एल्डर है, लेकिन जब जोयान मिंग्यू वैली में था तो हे चैंग जोइंग को बचाने के लिए आया था, लेकिन लकीली वो एक स्टेप दूर पहुंचा था, या कि कहे तो लेट।
और उसने जोयान को जियोयुंग को मारते हुए देखा था। साथ ही वो गुस्से में था कि वो जोयान को नहीं मार सका। साथ ही इस इंटरेस्ट किलिंग इंस्टेंट किलिंग ने जोयान को उसकी बॉडी के अंदर की ब्लड पावर को अवेक करने की इजाज़त दी थी, जिसके कारण जोयान का जो कल्टीवेशन था वो भी इंक्रीज हुआ था। यहाँ तक कि जोयान ने हे चैंग को एम्बेरस करने के लिए बेहद पावरफुल एंग्री बुद्धा लोटस का यूज़ किया था, जिसके बाद लिन जुआन द्वारा उसे लगभग पीट पीट कर मार डाला गया था, जिसके बाद हे चैंग वहाँ से भागा था। हालाँकि उस टाइम पे उसकी पावर केवल फोर स्टार डाउडी पर थी, लेकिन अभी कुछ ही टाइम पहले हे चैंग फोर स्टार डाउडी से फाइव स्टार डाउडी के अंदर ब्रेक थ्रू कर गया था। साथ ही अब जब जोयान ब्लड लैंड के अंदर लिन जुआन से अपना किया गया वादा पूरा करने के लिए लिन फैमिली जाने वाला था तो हे चैंग यहाँ पे जुआन को मारने के लिए अपेयर हुआ था। तभी वो तुरंत ही कहते हैं जो अगल बगल के एल्डर होते हैं, तुम हमसे यहाँ पे क्या बात कर रहे हो? उस टाइम पे तुम थर्ड क्राउन प्रिंस को भी प्रोटेक्ट नहीं कर पाए और वास्तव में तुमने एक टू स्टार डाउडी को अपनी आँखों के नीचे थर्ड क्राउन प्रिंस को मारते हुए देखा। क्या तुम कायर नहीं थे कि उसके बाद भी तुम उसे मारने में कैपेबल नहीं रहे, बल्कि काइंड सिचुएशन वहाँ से भाग आए? अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं तो कभी भी वहाँ से भागने की हिम्मत नहीं करता, भले ही मैं मर ही क्यों ना जाता। किंग जी यहाँ पे फिर से ही चैंग की तरफ़ देखकर उसका मज़ाक उड़ाने लगता है, जो देखकर ही चैंग की जो आँखें होती हैं अब तक एकदम लाल हो चुकी होती हैं। आखिरकार इस सिचुएशन के बाद फैमिली में उसकी जो पोजीशन थी वो पहले के कंपैरिजन में काफी कम हो गई थी। साथ ही उसने अपनी रेपुटेशन को भी खो दिया था। यहाँ तक कि कई ऐसे भी लोग थे जो अपनी पीठ के पीछे उसके ऊपर उंगलियाँ उठाते थे, और यही एक रीजन था कि ही चैंग ने दिन रात कल्टीवेट था और फाइव स्टार को ब्रेक थ्रू किया था। साथ ही जिस टाइम पे तियानलोंग फैमिली को पता चला कि यह किलर जिसने थर्ड क्राउन प्रिंस को मारा था ब्लड रियलम में जाना चाहता है, उन्होंने जियान को मारने के लिए सीधे ही उन तीन ब्रदर्स को इनवाइट किया था, लेकिन ऑब्वियसली वो लोग जियान को नहीं मार पाए। जिसके बाद ये लोग फिर आए थे, जो कि तीन लोग थे, जिसमें किंग जी, किंग मैंग और हेई चेंग थे। साथ ही साथ हेई चेंग ने अभी भी किंग जी और किंग मैंग के ऊपर अटैक नहीं किया था। इसका मतलब ये नहीं था कि वो उनसे डरता है, बल्कि बात ये थी कि यहाँ पे अभी भी ब्लड सप्रेसिंग फोर्स थी। इसलिए ही चेंग कहता है ठीक है तो हम इसे आज देख लेंगे। जब किंग जी और किंग मैंग यहाँ पे ही चेंग को पीछे हटते हुए देखते हैं तो वो खुद को हंसने से रोक नहीं पाए होते। दूसरा वेल्डर द्वारा क्रिएट किया गया एनर्जी कोकून के अंदर जो यान क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है और उसकी आईब्रो से उसकी एनर्जी फूट पड़ी होती है और एक फिगर धीरे धीरे क्रिएट होती है जो एक और जो यान की फिगर में क्रिएट हो चुकी होती है। जोयान की स्पिरिचुअल पावर जब होली रियलम में पहुँची थी तो जोयान अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज करके एक एलूजनरी फिगर को क्रिएट कर सकता था जो एकदम रियल लग रही थी। अब जोयान जो करना चाहता है वो है इस सोल को पूरी तरीके से कंडेंस करना और खुद की तरह बना देना। साथ ही जोयान ग्रीन बॉल मैंटिक ग्रास का यूज करके एंसेस्टर जो जुआन बन जाएगा, ताकि एंसेस्टर जो जियो जुआन है वो अभी भी पीछे रह सके और इनके ऊपर पलट बार कर सके, ताकि आगे की स्ट्रेटजी को अंजाम दिया जा सके। तभी किंग मैंग और बाकी के दोनों ही लोग बात करते हुए कहते, ब्रदर क्लेन के स्ट्रॉन्ग पर्सन को आने में कितना टाइम लगेगा? मैं अभी भी इस स्ट्रॉन्ग पर्सन के साथ रहकर एम्बेरस महसूस करता हूँ। किंग मैंग ने जैसे ये कहा होता है तो जो किंग जी होता है वो स्माइल करते हुए कहता है हमने मैसेज भेज दिया है, बैकअप को जल्दी आना चाहिए, आज हम उन सभी को मार सकते हैं, तब तक हमारे पास क्वालिफिकेशन होगी फैमिली मैरिट हॉल में अपनी पोजीशन और रेपुटेशन को क्रिएट करने की। दोनों के बीच की बातचीत को सुनकर ही चेंग अपनी भौहें सिकोड़ लेता है और उसे अपने दिल में थोड़ी सी बेचैनी महसूस हो रही होती है। चाय का लगभग एक कप पीने के टाइम जितने टाइम के बाद एनर्जी कोकून के अंदर से जोयान पूरी तरीके से जियो युआन की फिगर में बदल कर आता है। सफेद आईब्रो, तीन इंच की दाढ़ी, ओल्ड खूसट बुढ़ा। जोयान की पहले की सुंदर फिगर एकदम बदल चुकी होती है और उसी के बगल में जोयान की एल्यूजनरी फिगर जैसे उसने क्रिएट किया था खड़ा हुआ था। जिसके बाद जोयान तुरंत ही कहता है तो क्या तुम सक्सेसफुल हुए? हालांकि जोयान ने जो फिगर क्रिएट कर ली थी वो जियो युआन की थी, लेकिन अभी भी आवाज जो यान की होती है, जिसे जोयान तुरंत ही चेंज करता है। जिसके बाद जोयान कहता है एंसेस्टर जियो युआन, अब आगे की स्ट्रेटजी को आप स्टार्ट कर सकते हैं। तभी अचानक हेवन और अर्थ की एनर्जी जो यान के आसपास इकट्ठा होने लगती है और अचानक ही एक तेज ब्लास्ट होता है, जो देखकर वो लोग हैरान होते हुए तुरंत ही कहते हैं थर्ड ब्रदर ये क्या कर रहे हैं, अभी ये इतना बड़ा ब्लास्ट क्या था। यहाँ पे किंग जी और बाकी के लोग भी जो यान और बाकी लोगों को देखकर अपनी भौहें चढ़ाते हुए कहते हैं थर्ड ब्रदर ये क्या है। किंग मैंग के चेहरे के कंफ्यूज इंप्रेशन के साथ ऑब्वियसली वो तुरंत ही कहता है मुझे नहीं पता क्या हो रहा है, लेकिन जब तक हम उनके हर एक चीज पर नजर रखते हैं क्लेन के स्ट्रांग लोग आते ही इसमें रिएक्ट जरूर करेंगे, तब तक ये ठीक रहेगा। जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं हाँ हमारी भी यहाँ पे केवल भूमिका इंफॉर्मेशन को गैदर करना है, ना कि उन्हें रोकना। तभी गु युआन भी तुरंत ही जॉन की तरफ देखते हुए कहता है जो यान हमें पीछे के उन लोगों के बारे में क्या करना चाहिए, क्योंकि जब तक वो हमारे पीछे हैं भले ही हम ब्लैक विंड पास के साथ होकर जाएं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो अभी भी हमारी लोकेशन जानते हैं जिससे वो रिबेल कर सकते हैं। तो क्या अभी भी हम उनकी स्ट्रेटजी से बचने में कैपेबल होंगे? जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है अंकल हम भी तो यही चाहते हैं, अंकल को इसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं, हमारे पास हमारा अपना तरीका है, टाइम आने पर आप चिंता मत करिए, इन सभी का ख्याल रखा जाएगा। जॉन ने जैसे ये कहा होता है गु युआन केवल अपना सिर हिला सकता था। साथ ही जॉन को देखकर उसके दिल की चिंताएं थोड़ा कम हो गई होती हैं। तभी ये तीनों भी देखते हैं कि ब्लास्ट गायब हो गया है और जॉन के बाकी सभी लोग आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं भाई वो आगे बढ़ रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए। जो देखकर हे चेंग जो काफी देर से कुछ नहीं कर रहा था वो तुरंत ही कहता है एक मिनट रुको, उन्हें हमें ट्रेस मत करने दो वरना यह बुरा होगा। जिसके बाद वो यहीं बैठा रहता है और जॉन की हरकतों पर नजर रखे हुए रहता है। जिसके बाद सीना में डुई की कॉन्टिनेंट का दिखाया जाता है, जहाँ पे ए फैमिली के अंदर यांग हुओ एल्टर के सामने ए फैमिली का ग्रेट एल्डर और वर्निंग फ्लेम वैली के मास्टर तांग जन खड़े हुए होते हैं। साथ ही थर्ड जनरेशन के डिसाइबल्स ए झोंग ए किंग यहाँ वैली मास्टर टैंक का वेलकम करते हैं और उन्हें अपने साथ एल्डर ए की तरफ ले जाते हैं। तभी यहाँ पे मास्टर टैंक स्माइल करते हुए कहते हैं एल्डर ए हम सब तो अपने ही हैं, तो इतनी ज्यादा अभिवादन की कोई ज़रूरत नहीं। और इतना कहने के बाद सभी लोग हंसने लगते हैं और एक के बाद एक स्पेस से काफ़ी सारी फिगर सामने आती है, जिसके बाद हवा में लाल बालों वाले एक बंदे को यहाँ से निकलते हुए और नीचे आते हुए देखा जा सकता था, जिसका चेहरा स्माइल से भरा हुआ होता है। साथ ही ये फैमिली में मौजूद हर कोई इस पर्सन की प्रेजेंस को अच्छे से जानता था। खास तौर पर डाउडी की फाइट के बाद इस पर्सन की जो प्रेजेंस और रेपुटेशन थी, वो एक पर्सन के कारण कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुकी थी, जो कि था जोयान। और ये लाल बालों वाला जो पर्सन था, वो ऑब्वियसली बर्निंग फ्लेम वैली का वैली मास्टर तांग चैन था, जिसकी पावर फाइटिंग सेंट लेवल पर होती है। साथ ही इस लाल बालों वाली दुकान के बगल में लाल कपड़े पहने हुए एक लड़की खड़ी हुई होती है, जिसकी पतली कमर के चारों तरफ़ गहरे रेड कलर का एक व्हिप लटका हुआ होता है, जिसके कारण उसकी जो कमर थी और भी अट्रैक्टिव लग रही होती है, लेकिन उसके चेहरे और आईब्रो में एक पावरफुल स्ट्रॉन्ग ऑरा दिखाई दे रहा होता है। साथ ही इस लड़की के प्रेजेंस में एक अजीब ही अट्रैक्शन था और ये लड़की तांगजन की डॉटर तांग हुओर होती है। साथ ही जैसे जैसे टाइम बीतता गया था, तांग हुओर और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल हो चुकी थी, जिसके पास एक परफेक्ट बॉडी फिगर के साथ ही साथ एक स्ट्रॉन्ग और अट्रैक्टिव प्रेजेंस भी होती है। साथ ही यहाँ पे तांगजन तांग हुओर के अलावा बर्निंग फ्लेम वैली के दर्जनों एल्डर्स भी यहाँ पे आए हुए होते हैं। साथ ही तांगजन और आकी के लोगों को आते हुए देखकर ए जोंग भी हंसने से खुद को रोक नहीं पाया था और वो तुरंत ही कहते हैं, मास्टर तैंग, आप काफ़ी जल्दी आ गए। जिसके बाद वो तांग हुओर की तरफ़ देखते हुए कहते हैं, ओह हुओ एयर, हमने आपको काफ़ी लॉन्ग टाइम से नहीं देखा। जो देखा हुओ एयर भी तुरंत ही कहती है, ग्रैंडफादर ए जोंग से मिलकर काफ़ी अच्छा लगा। जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं, ओह हुओ यार अब तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल हो चुकी है। मैं तो काफ़ी ज़्यादा हैरान हूँ कि आप किससे शादी करने वाली हैं और वो कौन सा लकी पर्सन होगा। यहाँ पे जो एल्डर ए चोंग होते हैं वो एकदम स्माइल कर रहे होते हैं, जो देखकर तांग हुओ यार तुरंत ही कहती है, ग्रैंडफादर आप फिर से मेरा मज़ाक उड़ा रहे हैं, और उसकी आँखों में एकदम उदासी दिखाई दे रही होती है। लेकिन ऑब्वियसली जब उससे ये क्वेश्चन पूछा गया था तो अभी भी हुओ के दिल में एक पर्सन था जिसकी इमेज उसे याद आई थी, और वो पर्सन था ऑब्वियसली जोयान। साथ ही हुओ के चेहरे पर ऐसे उदासी को देखकर ए झोंग या ये चोंग जो कह दो, वो तुरंत ही स्माइल करते हुए कहता है, वैली मास्टर तांग, साथ ही हुओ आप दोनों मेरे साथ आए। जिसके बाद सभी लोग तुरंत ही यहाँ पे ए झोंग के साथ नक्शे कदम में आगे बढ़ने लगते हैं। साथ ही यहाँ पे नॉर्मल कर से कन्वर्सेशन के बाद ए झोंग उन्हें सारा का सारा मसला समझा देते हैं कि यहाँ का मैटर क्या था, जो सुनकर वैली मास्टर तैंग के इंप्रेशन अचानक ही सीरियस हो गए होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं कि आप कह रहे हैं कि आपके फैमिली के एल्डर्स नीचे गए, लेकिन वो नीचे उतरने में सक्सेसफुल नहीं रहे। तभी एल्डर ए चोंग बताते हुए कहते हैं, हमारी ये फैमिली की चार जनरेशन है, जहाँ पर फोर्थ जनरेशन में ज्यादातर डाउजे और डाउलिंग लेवल के वॉरियर हैं। थर्ड जनरेशन में डाउ वांग डाउ जोंग, साथ ही सेकंड जनरेशन में डाउ जोंग और डाउ जून लेवल के, और फर्स्ट जनरेशन में ज्यादातर एल्डर डाउ सेंट लेवल के हैं। साथ ही नीचे उतरने वाले जितने भी एल्डर थे वो सभी फर्स्ट जनरेशन के थे, जो सभी के सभी पावरफुल लॉ इन्फॉर्मेंस टीम के एल्डर थे, जिनमें ये टोंग भी शामिल है, जिनकी पावर सेवन स्टार दो जून तक पहुंच गई थी, लेकिन इस पावर के साथ भी वो केवल कुछ फीट तक ही गोता लगा पाए, जिसके बाद उन्हें वापस लौटने पर मजबूर होना पड़ा। क्या यहाँ पे कोई हेवनली फ्लेम वापस से रिक्रिएट हो सकती है? यहाँ पे हो एयर की आवाज आई हुई होती है कि क्या ये कोई हेवनली फ्लेम हो सकती है, जो सुनकर तांगजंग सिर हिलाते हुए कहता है यह पॉसिबल है, लेकिन इसके चांसेस बहुत कम। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं ऐसा कहा जाता है कि जो हेवनली फ्लेम पैदा होती थी इसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, लेकिन हेवनली फ्लेम रैंकिंग में केवल कुछ ही टाइप की फ्लेम है जो अंडरग्राउंड में क्रिएट होती है, और अगर इन फ्लेमों को रैंक किया जाए तो ये नाइनटीन्थ रैंक की अर्थ कोर लोटस फ्लेम होगी जो सबसे कीमती है, लेकिन इसकी पावर इतनी ज्यादा पावरफुल नहीं होगी कि सेवन स्टार डाउजून भी इसके क्लोज ना जा पाए। साथ ही तेईसवीं येलो फ्लेम होना तो और भी ज्यादा इम्पॉसिबल सी बात है, जो देखकर वो यार तुरंत ही कहती फादर तो क्या आपने जो कहा उसके अकॉर्डिंग अंडरग्राउंड जो चीज है वो फ्लेम नहीं है। तांग हुएर ने अपनी भौहें चढ़ा ली होती है, जो सुनकर तांग बेल मास्टर तांग अपनी बेटी के सिर को सहलाते हुए और स्माइल करते हुए कहते हैं ये जरूरी नहीं कि सच हो, डीके कॉन्टिनेंट बहुत बड़ा है। हालांकि हेवनली फ्लेम की जो लिस्ट है उसे डिटेल में लिखा गया है, लेकिन इसे कंप्लीट नहीं कहा जा सकता। हो सकता है कि यहाँ पे कोई हेवनली फ्लेम हो जो पहले कभी उस लिस्ट में थी ही नहीं, और ये सही है या गलत ये तो हमें नीचे देखकर ही पता चलेगा। तांगजन की बात को सुनकर सभी लोग सिर हिलाते हैं और ये झोंग भी तांगजन को देखकर स्माइल करते हुए कहते हैं बेली मास्टर तांग आपने जो कहा वो समझ आता है, आप और मैं नीचे जाकर क्यों नहीं देखते? अगर ये एक हेवनली फ्लेम है तो यह सबसे अच्छा होगा, और ना ही तो फिर हम देख सकते हैं कि वहाँ की चीज क्या है और हम उसे कैसे हल कर सकते हैं, और अगर हम इसे हल नहीं कर सकते तो फिर हम स्काई मैंसन अलायंस को इसके बारे में रिपोर्ट करेंगे। तांगजन ने ए झोंग ने जो कहा होता है उसे सुनकर अपना सिर हिलाते हुए कहा होता है ठीक है आपने जो कहा वो सही है, चलिए उस सिचुएशन में नीचे चलते हैं और देखते हैं कि आखिरकार अंदर की वो चीज़ क्या है। तो चलो थ्री एन फैमिली नेक्स्ट episode में देखेंगे कि अंदर की चीज़ क्या है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। Bye bye three N family, good evening.